ये दास्तां है अफगानिस्तान की, उस अफगानिस्तान की जिसने कभी सोवियत यूनियन की सत्ता झेली, तो कभी तालिबान का जुल्म झेला, तो कभी अमेरिका का दखल, और फिर एक बार तालिबान का कहर। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। बहुत बहुत स्वागत है आपका सात की बात में। कहे गए कुछ शब्दों से अब आप समझ ही गए होंगे कि आज सात की बात के इस खास बुलेटिन में अफगानिस्तान की एक एक तस्वीरें आपको दिखाने हम जा रहे हैं और अफगानिस्तान ने पहले कई सालों में क्या क्या देखा उससे भी आपको रूबरू कराने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। तालिबान अफगान सत्ता पर काबिज हो गया है, लेकिन पंजशीर उसके सामने सबसे बड़ी चुनौती बनकर खड़ा हुआ है। ये वो इलाका है जिसे तालिबान कभी नहीं जीत सका। इस बार भी इस अभेद्य दुर्ग को तालिबान अब तक भेद नहीं पाया है। ये रिपोर्ट देखिए।
पंजशीर की घाटियां तालिबान के विरोध का प्रतीक बनती जा रही है। कभी पंजशीर के शेर अहमद शाह मसूद का गढ़ रहे इस इलाके से विरोध का झंडा उनके बेटे अहमद मसूद ने उठाया है। उनके साथ अशरफ गनी सरकार में उपराष्ट्रपति रहे अमरुल्लाह सालेह भी हैं। ऐसा इस इलाके में क्या है जो तालिबान यहाँ कभी कब्जा नहीं कर सका? इस इलाके का इतिहास और भूगोल क्या कहता है? पिछले बीस साल में पंजशीर कितना बदला है? पंजशीर की इस बार की लड़ाई पिछली बार से कितनी अलग है? आइए जानते हैं। पंजशीर घाटी के भूगोल की क्या भूमिका है? काबुल से एक सौ पचास किलोमीटर दूर उत्तर में स्थित पंजशीर घाटी हिंदूकुश के पहाड़ों के करीब है। उत्तर में पंजशीर नदी इसे अलग करती है। पंजशीर का उत्तरी इलाका पंजशीर की पहाड़ियों से भी घिरा है। वहीं दक्षिण में कोहिस्तान की पहाड़ियां इस घाटी को घेरे हुए हैं। ये पहाड़ियां साल भर बर्फ से ढकी रहती हैं। इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि पंजशीर घाटी का इलाका कितना दुर्गम है। इस इलाके का भूगोल ही दुश्मन के लिए सबसे बड़ी चुनौती बन जाता है।
कभी चांदी के खनन के लिए मशहूर था पंजशीर। मध्यकाल में ये घाटी चांदी के खनन के लिए मशहूर रही है। इस घाटी में कभी पन्ना के भंडार थे। इनका सही इस्तेमाल हो तो ये पन्ना खनन का हब बन सकती है। उन्नीस सौ पिचासी तक इस वैली में करीब एक सौ नब्बे कैरेट क्रिस्टल पाया जाता था। कहा जाता है कि यहाँ पाए जाने वाले क्रिस्टल की क्वालिटी कोलंबिया की मूजो खदानों जैसी है। मूजो खदानों के क्रिस्टल दुनिया में सबसे बेहतरीन होते हैं। पंजशीर की धरती के नीचे पन्ना का बहुत बड़ा भंडार है, जिसे अब तक छुआ तक नहीं गया है। अगर यहाँ माइनिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होता है तो इस इलाके का बहुत तेजी से विकास हो सकता है। पंजशीर का इतिहास आखिर क्या कहता है? उन्नीस सौ अस्सी के दशक में सोवियत संघ का शासन, फिर उन्नीस सौ नब्बे के दशक में तालिबान के पहले शासन के दौरान अहमद शाह मसूद ने इस घाटी को दुश्मन के कब्जे में नहीं आने दिया। पहले पंजशीर पारवान प्रोविंस का हिस्सा थी। दो हज़ार चार में पंजशीर को अलग प्रोविंस का दर्जा मिल गया। अगर आबादी की बात करें तो एक दशमलव पांच लाख की आबादी वाले इस इलाके में ताजिक समुदाय की बहुलता है। मई के बाद जब तालिबान ने एक के बाद एक इलाके पर कब्जा करना शुरू किया तो बहुत से लोगों ने पंजशीर में शरण ली। उन्हें ये उम्मीद थी कि पहले की ही तरह इस बार भी ये घाटी तालिबान के लिए दुर्जेय साबित होगी। उनकी उम्मीद अब तक सही साबित हुई है। क्या पंजशीर के लड़ाकों को विदेशी मदद दी गई? उन्नीस सौ अस्सी के दशक में सोवियत संघ के खिलाफ लड़ाई में पंजशीर के लड़ाकों को अमेरिका ने हथियार देकर मदद की थी। वहीं वित्तीय मदद उसे पाकिस्तान के जरिए आती थी। उसके बाद जब तालिबान सत्ता में आया तो यहां सक्रिय नॉर्दर्न अलायंस को भारत, ईरान और रूस से मदद मिली। उस दौर में अफगानिस्तान का अधिकांश उत्तरी इलाका तालिबान के कब्जे से दूर ही रहा। इस बार तालिबान पिछली बार की तुलना में ज्यादा मजबूत हुआ है। पंजशीर एकमात्र प्रोविंस है जो तालिबान के कब्जे से दूर है। तालिबान को चीन, रूस और ईरान का भी समर्थन है। ये भी तय नहीं है कि पंजशीर के लड़ाकों को इस बार कोई इंटरनेशनल मदद मिलेगी भी या नहीं। अहमद शाह मसूद के बेटे और इस बार पंजशीर में लड़ाई की अगुवाई कर रहे अहमद मसूद ने भी कहा है कि वो अपने पिता के नक्शे कदम पर चलने को तैयार हैं, लेकिन इसके लिए उन्हें और हथियार और गोला बारूद की जरूरत पड़ेगी। वो इंटरनेशनल कम्युनिटी से मदद चाहते हैं। अफगान सत्ता में पंजशीर में कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ।
पिछले बीस साल के दौरान पंजशीर में विकास के कुछ काम हुए हैं। घाटी में आधुनिक सड़कों का निर्माण हुआ है। एक नया रेडियो टावर भी यहां लगाया गया। इसके लगने के बाद घाटी के लोग काबुल रेडियो का प्रसारण सुन पाते थे। हालांकि अभी भी यहां मूलभूत सुविधाओं का अभाव है। अफगान सरकार के दौरान यहां किसी तरह का कोई खूनी संघर्ष नहीं हुआ। इस वजह से इस इलाके को अमेरिकी मानवाधिकार कार्यक्रमों के जरिए मदद नहीं मिल सकी। पाँच सौ बारह गांव और सात जिलों वाले इस प्रोविंस में बिजली और पानी तक की सप्लाई की व्यवस्था नहीं है। पंजशीर के सामने बड़ी चुनौती आखिर क्या है? पंजशीर की सीमा से लगने वाले हर इलाके पर तालिबान का कब्जा हो चुका है। ऐसा खतरा जताया जा रहा है कि तालिबान जरूरी सामानों और खाने पीने की चीजों की सप्लाई रोक सकता है। ऐसे में इस इलाके को अंतर्राष्ट्रीय मदद की जरूरत है। हालांकि आधिकारिक रिपोर्ट्स कहती हैं कि पंजशीर घाटी के पास इतना खाना और मेडिकल सप्लाई है कि अगली सर्दियों तक उसका काम चल सकता है। दो हज़ार एक में तालिबान को सत्ता से बेदखल करने में क्या था पंजशीर का रोल? बात उन्नीस सौ छियानवे की है, जब तालिबान ने काबुल पर कब्जा किया। तालिबान ने उस वक्त तक उत्तरी अफगानिस्तान छोड़कर अधिकांश इलाकों पर कब्जा कर लिया था। उसके सत्ता में आने के बाद राष्ट्रपति बुरहानुद्दीन रब्बानी और रक्षा मंत्री अहमद शाह मसूद अपने साथियों के साथ उत्तरी अफगानिस्तान आ गए। यहाँ पंजशीर के शेर मसूद ने तालिबान के खिलाफ नॉर्दर्न अलायंस का गठन किया। पंजशीर से ही तालिबान के खिलाफ लड़ाई जारी रही। दो हज़ार एक में मसूद अलकायदा के हमले में मारे गए। इसके बाद जब अमेरिका अफगानिस्तान आया तो उसके सफल होने में नॉर्दर्न अलायंस का बड़ा रोल था। नॉर्दर्न अलायंस की मदद से अमेरिका ने तालिबान को सत्ता से बेदखल कर दिया। इस बार पंजशीर के लिए कितनी अलग है ये लड़ाई। पिछली बार यहाँ उत्तरी अफगानिस्तान के कई इलाके तालिबान के कब्जे में नहीं थे। वहीं इस बार पंजशीर को छोड़कर पूरा उत्तरी अफगानिस्तान भी तालिबान के कब्जे में है। तालिबान के खिलाफ लड़ाई की अगुवाई अहमद शाह मसूद के बत्तीस साल के बेटे अहमद मसूद कर रहे हैं। उसके साथ गनी सरकार में उपराष्ट्रपति रहे अमरुल्लाह सालेह भी हैं। गनी के देश छोड़कर चले जाने के बाद सालेह ने खुद को देश का केयरटेकर राष्ट्रपति घोषित किया। ऐसे संकेत हैं कि तालिबान के खिलाफ लड़ाई का केंद्र अब पंजशीर ही होगा। पिछली बार के मुकाबले इस बार हालात ज्यादा मुश्किल हैं। सालेह और मसूद के लिए अफगान लोगों के बीच उन्नीस सौ नब्बे के दशक जैसा समर्थन हासिल करना भी बड़ी चुनौती होगी। चारों तरफ तालिबान से घिरा पंजशीर हर तरह की सप्लाई लाइन काट दिए जाने के बाद उससे कैसे लड़ेगा, ये भी देखना होगा। Bureau report, News World India.
अफगानिस्तान में तालिबान सत्ता में आ गया है। भले ही तालिबान कह रहा हो कि वो औरतों को शरिया कानून के तहत आजादी और हक देगा, लेकिन महिलाओं पर अत्याचार बढ़ने को लेकर आशंकाएं अब बढ़ गई हैं। आखिर उन्नीस सौ छियासी से दो हज़ार एक के बीच भी तालिबान ने अपने शासन में ऐसा ही किया था। ये रिपोर्ट देखिए।
भले ही तालिबान कह रहा हो कि वो औरतों को काम करने और घर से बाहर आने जाने की आजादी देगा, लेकिन किसी को यकीन नहीं हो रहा है। तालिबान अभी सत्ता में पूरी तरह आया भी नहीं है और महिलाओं पर अत्याचार की खबरें आने लगी है। कई इलाकों में महिलाएं घरों में बंद कर दी गई हैं। एक महिला पत्रकार को भी ऑफिस जाने से रोक दिया गया है। अफगानिस्तान में बदलते घटनाक्रम को देखते हुए कई सवाल उठ रहे हैं। शरिया क्या है, कैसे काम करता है, शरिया में महिलाओं को कितनी आजादी है, कहां कहां शरिया कानून लागू है? हमने इनके जवाबों के लिए लगातार बातचीत की है और ऐसे तमाम सवाल सामने आए हैं जिन्हें जानना जरूरी है। क्या है शरिया कानून? शरिया को इस्लामिक कानून भी कहा जाता है। कुरान, हदीस और पैगंबर मोहम्मद की सुन्नतों पर आधारित नैतिक और कानूनी ढांचे को ही शरिया कहा जाता है। आसान भाषा में समझे तो शरिया को इस्लामिक कानूनों और तौर तरीकों के हिसाब से जिंदगी जीने का तरीका कह सकते हैं। इसे एक उदाहरण से समझिए। भारत में चोरी की सजा संविधान या I P C के प्रावधानों के आधार पर तय होती है। जहां शरिया कानून लागू है, वहां चोरी की सजा कुरान और पैगंबर के बताए तरीकों से तय होगी। शरिया कानून इतना सख्त क्यों है? शरिया में अपराधों को भी दो कैटेगरी में बांटा गया है, एक हद और दूसरी तज़ीर। हद में गंभीर श्रेणी के अपराध आते हैं, इनके लिए सजा सख्त है, जैसे चोरी और अनैतिक संबंध के लिए। वहीं तज़ीर में सजा का फैसला न्यायाधीश के विवेक पर छोड़ दिया जाता है। हद कैटेगरी के आरोपों के लिए कई देशों में अपराधी के हाथ काट दिए जाते हैं या सरेआम पत्थर मारकर मौत की सजा दी जाती है। हालांकि सजा पर मुस्लिम विद्वानों की राय बटी हुई है। अभी कितने देशों में लागू है शरिया कानून? दुनिया के पंद्रह से भी ज्यादा देशों में फिलहाल शरिया कानून किसी न किसी तरह से लागू है। अलग अलग देशों में शरिया कानून की डिग्री और तरीका अलग अलग है। कहीं ये केवल निजी मामलों में ही लागू होता है तो कहीं क्रिमिनल मामलों में भी। हर देश में शरिया कानून अलग अलग क्यों? इस्लाम में चार अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट हैं। ये चारों अपने अपने हिसाब से कुरान और सुन्नतों की अलग अलग व्याख्या करते हैं। इसी वजह से दुनिया के अलग अलग देशों में शरिया कानून भी अलग अलग है।
शरिया कानून में भी अलग अलग नियमों की वजह स्थानीय रीति रिवाज हैं। इनके आधार पर भी शरिया कानून में सजा और अन्य अपराध तय होते हैं। शरिया में पीनल कोड भी है। ये तभी लागू हो सकता है जब पूरा सिस्टम ही इस्लामिक हो। इसका एक उदाहरण ईरान है। जिन देशों में लोकतंत्र है वहां शरिया निजी मामलों में ही लागू होता है, जैसे भारत में। क्या मुस्लिम पर्सनल लॉ भी शरिया कानून का ही हिस्सा है? बिल्कुल, मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत पर ही आधारित है, लेकिन भारत एक लोकतांत्रिक और सेकुलर देश है। इस वजह से ये भारतीय मुसलमानों के केवल निजी मामलों पर लागू होता है। शादी, तलाक और प्रॉपर्टी जैसे निजी मसलों में मुस्लिम पर्सनल लॉ ही लागू होता है। भारतीय संविधान ने मुस्लिमों को निजी मामलों में विशेषाधिकार दिए हैं। हिंदुओं के लिए भी उन्नीस सौ छप्पन में बना हिंदू उत्तराधिकार एक्ट है। पारसियों के लिए उन्नीस सौ छत्तीस का Parsi marriage and divorce act है। क्या शरिया कानून में महिलाओं को कोई अधिकार नहीं दिए गए? शरिया कानून में ना तो औरतों के काम करने पर पाबंदी है और ना ही पढ़ने पर। नबी ने भी कभी औरतों पर इतनी सख्ती नहीं की। नबी की पहली पत्नी खदीजा खुद एक बिजनेस वुमेन थी और उनकी आखिरी पत्नी आयशा तो नबी के साथ जंग पर भी जाती थी। कुरान में भी मर्द और औरत दोनों के लिए तालीम हासिल करने का हुक्म है। शरीयत में महिला और पुरुष में भी कोई फर्क नहीं है। जो अधिकार पुरुषों को है वही महिलाओं को भी है। इस्लाम में औरतों को काजी बनने का हक है। औरतें मर्दों के साथ जंग भी लड़ती थी। ज्यादातर इस्लामी किताबें पुरुषों ने लिखी है, इस वजह से व्याख्या भी पुरुष केंद्रित है। कुरान में केवल हिजाब की बात है, जिसका मतलब है पर्दा। इसके बाद भी सांस्कृतिक मतभेदों की वजह से पर्दे की अलग अलग व्याख्या हुई है। कई देशों में हिजाब को बुर्का समझकर उसे ही अनिवार्य कर दिया गया। महिलाओं को शरिया में इतने अधिकार तो फिर इतनी सख्ती क्यों होती है? शरिया कानून महिलाओं को बराबरी का दर्जा देता है। महिलाओं पर सख्ती और अत्याचार का आधार शरिया कानून नहीं बल्कि उसकी पितृसत्तात्मक व्याख्या है। सऊदी अरब में महिलाओं के लिए ड्राइविंग बैन थी। इसकी वजह शरिया कानून नहीं बल्कि पॉलिटिकल और पितृसत्ता थी। इस्लाम ने ही सबसे पहले संपत्ति में महिलाओं को हिस्सा दिया। अन्य धर्मों के मुकाबले महिलाओं को इस्लाम ने ही सबसे पहले तलाक का हक भी दिया। शादी के बाद महिलाओं को अपनी मर्जी से नाम चुनने का अधिकार भी है। पितृसत्तात्मक समाज ने अपने हिसाब से इसकी व्याख्या कर महिलाओं पर पाबंदी लगानी शुरू कर दी।
अलग अलग देशों में लागू है शरिया कानून, डुअल सिस्टम। ऐसे कई देश हैं जहां सरकार सेकुलर है और मुस्लिमों के लिए अलग शरिया कोर्ट है। निजी मसलों की सुनवाई शरिया कोर्ट में होती है। इसके न्याय करने का अधिकार भी हर देश में अलग अलग है। नाइजीरिया और केनिया में अलग शरिया कोर्ट है जो पारिवारिक मसलों की सुनवाई करती है। तंजानिया में एक ही कोर्ट फरियादी के धर्म के आधार पर शरिया और सेकुलर कानून के हिसाब से फैसला सुनाती है। पूरी तरह इस्लामिक देश। ऐसे देश जहां इस्लामिक शासन है वहां पूरी तरह से शरिया कानून फॉलो होता है। यहाँ हर तरह के मसलों में न्याय के लिए शरिया का ही सहारा लेते हैं। सऊदी अरब, कुवैत, यमन जैसे देशों में ऐसी ही व्यवस्था है। लोकतांत्रिक इस्लामिक देश पाकिस्तान, ईरान और इराक कुछ ऐसे देश हैं जहां कानून बनाने से पहले उसकी इस्लामिक वैधता जांची जाती है। पाकिस्तान में इसके लिए सी आई आई नाम से संवैधानिक संस्था है जो सरकार को इस्लाम से जुड़े मसलों पर कानूनी सलाह देती है। इसका काम ये देखना है कि संसद द्वारा बनाया जा रहा कोई कानून कुरान और इस्लाम के तौर तरीकों को उल्लंघन तो नहीं कर रहा। Bureau report, News World India.
Afghanistan से दुनिया भर के देश अपने नागरिकों को निकालने में लगे हुए हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भी कहा था कि इकतीस अगस्त तक काबुल से लोगों को निकालने का काम पूरा कर लिया जाएगा। इस बीच तालिबान के प्रवक्ता सुहेल शाहीन ने एक बयान जारी किया और धमकी भरे लहजे में कहा कि नाटो फोर्स इकतीस अगस्त तक काबुल एयरपोर्ट से नियंत्रण छोड़े और अपने देश वापस लौट जाए। रिपोर्ट देखिए।
तालिबान की धमकियों का फ्रांस ने जवाब दिया है। फ्रांस ने साफ शब्दों में कहा है कि इकतीस अगस्त की डेडलाइन के बाद भी हम अपने नागरिकों को काबुल से निकालने का काम जारी रखेंगे। फ्रांस का यह बयान सीधे तौर पर तालिबान को चुनौती है कि अगर उसने रेस्क्यू ऑपरेशन में अड़चने पैदा की तो ठीक नहीं होगा। इसी बीच खबरें ये भी आ रही हैं कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन बातचीत कर सकते हैं और जी सेवन की बैठक कर सकते हैं। माना यह जा रहा है कि इसमें वे अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन से इकतीस अगस्त के बाद भी अफगानिस्तान में सेना को रोकने के लिए कहेंगे ताकि लोगों को काबुल एयरपोर्ट से निकालने के लिए और समय मिल सके। बाइडेन की बड़ी घोषणा, जिन अफगानियों ने युद्ध में मदद की उन्हें अमेरिका में देंगे शरण। अफगानिस्तान से सेना बुलाए जाने की घोषणा के बाद चौतरफा घिरी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने बड़ा ऐलान किया। बाइडेन ने सोमवार को कहा है कि अफगानिस्तान में आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में जिन लोगों ने अमेरिकी सेना की मदद की है उन्हें वो शरण देगा। बाइडेन ने अपने सोशल मीडिया पर लिखा है कि एक बार स्क्रीनिंग और बाकी औपचारिकताएं हो जाने के बाद हम उन अफगानियों का अपने देश में स्वागत करेंगे जिन्होंने युद्ध के दौरान हमारी मदद की।
तालिबानी प्रवक्ता ने कहा, डेडलाइन आगे बढ़ाया तो परिणाम भुगतने होंगे। तालिबानी प्रवक्ता सुहेल शाहीन ने कहा है कि इकतीस अगस्त रेड लाइन है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा था कि उनकी फौज इस तारीख तक अफगानिस्तान से चली जाएगी। इस तारीख को आगे बढ़ाने का मतलब है कि अफगानिस्तान में अमेरिकी सेना फिर अपना कब्जा बढ़ा रही है। अगर ऐसा होता है तो अमेरिका को इसका परिणाम भुगतना होगा। तालिबान के समर्थन में आया चीन, कहा चरमपंथी संगठन को हम मदद करेंगे। तालिबान के कब्जे के बाद अमेरिका समेत अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के अफगानिस्तान की आर्थिक मदद रोक दी है। इस पर चीन ने इशारों इशारों में अमेरिका पर निशाना साधा। चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनबिन ने अमेरिका को आड़े हाथों लेते हुए अफगानिस्तान की बदतर स्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया। वेनबिन ने कहा है कि अफगानिस्तान को इस हालात में छोड़कर वॉशिंगटन वापस नहीं जा सकता। चीन युद्धग्रस्त अफगानिस्तान को मजबूत करने के लिए सभी जरूरी कदम उठाएगा। तालिबान के कब्जे के बाद अमेरिका के बैंकों में मौजूदा अफगान सरकार के खातों को सील कर दिया गया। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी अफगानिस्तान को मिलने वाली करीब चार सौ साठ मिलियन डॉलर की राशि की निकासी को भी रोक दिया है। अमेरिका का दावा, पिछले चौबीस घंटों में सोलह हजार लोगों को काबुल से एयरलिफ्ट किया। अमेरिकी सेना के मेजर जनरल हैंक टेलर ने सोमवार को बताया कि पिछले चौबीस घंटों में पच्चीस सैन्य विमानों ने करीब सोलह हजार लोगों को अफगानिस्तान से एयरलिफ्ट किया। रेस्क्यू ऑपरेशन में अमेरिका के C seventeen S three C one thirty S सैन्य विमान, इकसठ चार्टर्ड और कमर्शियल उड़ानों के जरिए काबुल एयरपोर्ट से लोगों को निकाला गया है। प्रधानमंत्री मोदी ने अफगानिस्तानी मुद्दों पर जर्मन चांसलर से बातचीत की। इस बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जर्मनी के चांसलर एंजेला मर्केल से सोमवार शाम फोन पर बात की। प्रधानमंत्री कार्यालय के मुताबिक दोनों नेताओं ने अफगानिस्तान समेत कई अन्य मुद्दों पर बातचीत की। इसके साथ ही भारत और जर्मनी ने रणनीतिक साझेदारी को और मजबूत करने पर भी जोर दिया। पी एम ओ ने आगे बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जर्मन चांसलर मर्केल ने अफगानिस्तान की सुरक्षा स्थिति और उसके दुनिया पर पड़ने वाले प्रभावों पर भी चर्चा की है। दोनों नेताओं ने अफगानिस्तान में फंसे लोगों को निकालने पर भी बातचीत की, साथ ही शांति और सुरक्षा बनाए रखने के महत्व पर जोर दिया है। Bureau report, news world India.
तालिबानी कब्जे के सात दिन बाद यानी कि इक्कीस अगस्त को काबुल के बाजार खुलने लगे थे। शहर के मॉल, होटल, मीट सब्जी, अनाज मंडियां, किराना स्टोर और शॉपिंग के लिए सबसे मशहूर गुलबार सेंटर भी खोल दिए गए। लेकिन सवाल एक ही था कि हालात कैसे हैं। इसके जवाब हम इस रिपोर्ट में ढूंढते हैं।
तीन दिन यानी कि इक्कीस, बाईस और तेईस अगस्त को काबुल की अलग अलग तस्वीरें सामने आई हैं। कच्चे माल से लेकर तमाम बाजारों तक की ये रिपोर्ट लगातार काबुल के बाजार से आ रही है। चाहे वो बाजार हो, बैंक हो और स्कूल हो, तमाम तस्वीरें सामने आ रही हैं। बस स्टॉप के पास आइसक्रीम के ठेले घूम रहे हैं। इक्कीस अगस्त दिन शनिवार दोपहर के करीब बारह बजे, जगह काबुल का मलिक अजहर स्क्वायर। सात दिन बाद लोग घरों के बाहर दिख रहे थे। सड़क पर रह रहकर कार, मोटरसाइकिल गुजर रही हैं। कुछ लोग पैदल आगे बढ़ रहे हैं। इनमें बच्चे और इक्का दुक्का औरतें भी नजर आईं। सड़क किनारे आइसक्रीम वाले लौट आए थे, खाने वाले भी लौट आए थे। सड़क के दोनों ओर नारियल पानी से लेकर टायर पंक्चर बनाने वाली दुकानें, नाश्ते वाले ठेले से लेकर आइसक्रीम के ठेले तक नजर आ रहे थे। दुकानों पर खरीदार भी खड़े हुए थे। कई दुकानों के बाहर प्रचार वाली स्टाइलिश महिलाएं, मॉडल्स की होर्डिंग्स लगी हुई थी। इस स्टोरी में सबसे ऊपर लगे वीडियो में इन चीजों के वीडियोस भी नजर आ सकते हैं। वीकेंड पर मॉल के फूड कोर्ट में खाने पहुंचे लोग। बाईस अगस्त रविवार दोपहर तीन बजे काबुल का सबसे मशहूर मॉल गुलबार सेंटर मॉल की सत्तर प्रतिशत से ज्यादा दुकानें खुली थीं। ग्राउंड फ्लोर पर बने फूड कोर्ट में पच्चीस से तीस लोग दिखाई दे रहे थे। आधी से ज्यादा कुर्सियां खाली थीं। पहले शनिवार की शाम यहां बैठने की जगह नहीं होती थी, लेकिन अब पांच से छह परिवार ही दिख रहे थे। ये कहा जा सकता है ये खौफ है, लेकिन धीरे धीरे लोग जो हैं वो बाहर निकलना शुरू हो गए हैं। ओपन मार्केट में भीड़ लगी, दुकानदार ग्राहकों को बुला रहे हैं। बाईस अगस्त रविवार का ही दिन और शाम के करीब पांच बजे थे। काबुल का ओपन मार्केट बाजार पहले की तरह ही भरा हुआ था। बाजार के बाहर कार खड़ी करने के लिए जगह ढूंढनी पड़ रही थी। ठेले, छोटे स्टूल और नीचे दरी लगाकर जूते, चप्पल, बर्तन और मीट की दुकानदारों ने बाजार सजाया हुआ था। लोग उनमें से मनपसंद चीजें छांट रहे थे। दुकानदार चिल्ला चिल्लाकर ग्राहकों को बुला रहे थे। कई दुकानदार हाथ गाड़ी पर सामान लादे अभी आ रहे थे और अगले दिन अपनी दुकान सजाने की तैयारियां कर रहे थे। बच्चे और बुर्का नशी महिलाएं दुकान से सामान खरीदती हुई नजर आई थी। हालांकि ये जरूर है कि पहले सौ दिखती थी तो आज तीन या चार ही दिख रही हैं। बाजारों में दिख रही भीड़। उसी बाईस अगस्त की शाम करीब थोड़ा और समय बीतता गया। काबुल सिटी के मुख्य मिरवास मैदान बस स्टॉप पर खड़े टैक्सी वाले लोगों को शहर के दूसरे स्टॉप पर ले जाने के लिए आवाजें लगा रहे थे। छोटे बच्चे यहाँ खलासीगिरी करते थे। वो लोगों को पकड़ पकड़ कर पूछ रहे हैं कि उन्हें कहाँ जाना है। एक टैक्सी वाले ने कहा कि बाजार खुलने के बाद से लगातार वहां भीड़ आ रही थी। लोगों के हाथों में खरीदे हुए सामान भी थे। स्कूल, बैंक और मनी एक्सचेंज बंद रहे।
इन तीन दिनों में इंटरनेशनल इंग्लिश लैंग्वेज इंस्टीट्यूट से लेकर शहर के अलग अलग जगहों पर बने नौ स्कूलों पर देखा गया, लेकिन इनमें से कोई भी खुला नहीं था। ये बात जुदा है कि कुछ रोज पहले तालिबानी हुकूमत ने बच्चों के स्कूल जाते तस्वीर जारी की थी, लेकिन काबुल के जिस हिस्से की वो तस्वीर, वहां भी अभी कोई स्कूल नहीं खुला मिला। Western Union, MoneyGram, Express Money के साथ काबुल के सारे बैंक बंद रहे। बैंक की रखवाली कर रहे शख्स से बात करने की कोशिश की गई तो उन्होंने कहा कि बैंक के कर्मचारी तो यहाँ नहीं हैं। आम लोग पूछने जरूर आते हैं कि बैंक कब खुलेंगे। हुकूमत ने ऐलान किया है कि बुधवार से बैंक खोले जाएंगे, लेकिन आज भी ऐसी कोई तस्वीर सामने नहीं आई। बिजनेसमैन ने कहा, हम दोहरी सत्ता के बीच में लटके रहे थे, तालिबान आने से खुश हैं। गुलबार सेंटर मॉल में परफ्यूम की दुकान के मालिक खुद काउंटर पर बैठे नजर आए। वो कहते हैं कि देश में इस्लामिक हुकूमत के आने से उन्हें खुशी है। पिछली सरकार अमेरिका परस्त थी, बीते दो साल तनाव वाले रहे, समझ नहीं आ रहा था कि किसकी सुने, तालिबानी हुक्मरानों की या सरकार की। हम लगातार डरते थे। गुलबार सेंटर के ठीक सामने दाउजर बिजनेस सेंटर है। इसमें कपड़े की दुकान वाले शख्स कहते हैं कि करीब पांच सालों से काबुल के बिजनेसमैन बहुत परेशान हैं। तालिबान और सरकार दोनों का दबाव इन पर रहता है। कब कौन दुकानें बंद करने का फरमान दे देगा ये पता नहीं रहता। तालिबान आने से कम से कम हम एक ही सरकार को जवाब देना होगा। Bureau report, News World India.
तो साथ की बात के आज इस खास पेशकश में बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.